ये अब युवा जो लोग हैं वो यही नहीं समझ पा रहे हैं कि हम किस भगवान की पूजा करें। हमारे सनातन धर्म में बहुत भगवान है, किस भगवान की पूजा करें।
देखिए, ये लोगों ने समझ नहीं पाए और हमारे लोग उसको समझा नहीं पाए। परमपिता परमात्मा एक है, एको ब्रह्म द्वितीयो ना अस्ति। ब्रह्म एक है, परमात्मा एक है, दूसरा नहीं है कोई। एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, सत्य एक है, विद्वान लोगों ने उसको विविध प्रकार से कहा है। त्रुटि कहाँ हुई है? हमारे समझने में हुई है कि हम एक ईश्वर को नहीं समझ पाए। परमात्मा एक है, कोई आया, साईं बाबा बन गया, कुछ साल के बाद उसकी मूर्ति बन गई, फिर कुछ साल के बाद उसके मंदिर बन गए, फिर उस कुछ साल के बाद उसकी कब्रें बन गई, फिर कुछ साल के बाद उसके मठ बन गए, लोग बढ़ते गए, भक्त बढ़ते गए और उन्होंने अपना स्वयं घोषित भगवान घोषित कर दिया कि साईं बाबा तो भगवान है। कोई ऐसा दूसरा आया, कोई तीसरा आया, चौथा आया और नए नए भगवान इस देश में पैदा हो गए। आज कोई गुरु है जिसके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं, कल के दिन जब उसका देहांत हो जाएगा तो लोग उसकी मूर्ति बना देंगे, फिर मंदिर बना देंगे, फिर घर घर में उसकी पूजा होने लगेगी और उसके बाद वो एक नया परमात्मा बन जाएगा।
लेकिन वो तो आजकल का हो गया ना।
हाँ।
ये जैसे मेरा मैं, मेरा क्वेश्चन है कि कभी हम लोग सोचते हैं कि, कि गणेश जी को माने, शिव जी को माने, मैं मुझे उस पर क्वेश्चन करना है।
हम्म। हम्म। जी जी, देखिए, परमात्मा एक है, उसके नाम अलग अलग हैं। एक राम दशरथ का बेटा, एक राम घट घट में बैठा, एक राम का सकल प्रसारा, एक राम त्रिभुवन में न्यारा। परमात्मा एक है, उसके नाम अलग अलग हैं। वो नाम कैसे हैं? गुण, कर्म और स्वभाव के आधार पर हैं। लेकिन परमात्मा का मुख्य नाम एक है, तस्य वाचक प्रणवा। महर्षि पतंजलि ने योग दर्शन में कहा है, उस परम पिता परमात्मा का मुख्य नाम ओम है। सा एषा पूर्वेशामपि गुरु कालीन अनवच्छेदात। वो गुरुओं का भी गुरु है और उस गुरुओं के गुरु का मुख्य नाम ओम है। अब ये जो बाकी नाम आप देखते हैं, ब्रह्मा, विष्णु, शंकर, महेश, रुद्र, बृहस्पति, केतु, राहु, बुध, ये जो नाम है ये गुणवाचक नाम है। जैसे आपका एक मुख्य नाम क्या है? मोनि, मोनिका?
मानवी।
मानवी, सॉरी, आपका एक मुख्य नाम मानवी है। आपको कोई कहता है कि ये मेरी बेटी है, गुण के आधार पर, क्योंकि वो आपके पिता हैं। कोई कहता है ये मेरी बहन है, कोई कहता है ये मिस जर्नलिस्ट है, कोई कहता है ये बहुत विदुषी है। तो गुण के आधार पर सब लोग आपको अलग अलग संबोधन देते हैं, लेकिन नाम आपका क्या है?
मानवी।
मानवी नाम है, मुख्य नाम मानवी है। ऐसे ही परमपिता परमात्मा का नाम एक मुख्य नाम ओम है। लेकिन किसी ने देखा कि यह परमपिता परमात्मा तो घट घट में व्याप्त है, तो उसने कहा विवेष्टि व्यापनोति चराचरम जगत स विष्णु। उसने उस परमात्मा को विष्णु कहा कि जो घट घट में व्याप्त है, जो चर और अचर में रमा हुआ है, जो सर्वव्यापक है, वो परमपिता परमात्मा, उसका नाम विष्णु है। दूसरे ने देखा, बोले सारे योगी जन इसमें रमते हैं, तो उसने कहा रमनते योगिनः यस्मिन स रामा, इस परमात्मा का नाम राम है। तीसरे ने कहा ये तो बृहस्पति है, बृहताम आकाशादीनाम पालयिता पति स्वामी स बृहस्पति, ये बृहद संसार का पालन करता है, इसलिए ये बृहस्पति है। चौथे ने कुछ और कह दिया, उसने उसको ब्रह्मा कह दिया कि ये तो सबसे बड़ा है, इसलिए ये ब्रह्मा है। फिर कोई दूसरा आया, उसने कहा ये बोध स्वरूप है, सबको बोध कराता है, यो बुध्यते बोध्यते सा बुद्धा, ये बुद्ध है।
अब लोगों ने क्या समझा? राम को ही परमात्मा मान लिया, राम भगवान है। एक, इसीलिए बोला एक राम दशरथ का बेटा और एक राम आपके पड़ोस में बैठा, रामचंद्र। तो क्या आप उस रामचंद्र को परमात्मा मानते हैं? मानते हैं? जो पड़ोस में किसी का बाप पिता है? नहीं मानते। इसी प्रकार एक राम पड़ोस में बैठा और एक राम दशरथ का बेटा, वो भगवान है, और एक राम का सकल पसारा, वो परमात्मा है। राम भी तो किसी की उपासना करते हैं। शिव जो ध्यान में बैठे हैं, वो क्या कर रहे हैं? उपासना कर रहे हैं। योगेश्वर भगवान श्री कृष्ण जो ध्यान में बैठे हैं, क्या कर रहे हैं? उपासना कर रहे हैं। ये सब भगवान है। परमात्मा एक है मुख्य, उसके अनेक नाम हैं, सौ से अधिक नाम है, गुण कर्म स्वभाव के आधार पर नाम है, लेकिन हमने समझा नहीं। विष्णु जो आपको दिख रहे हैं शेषनाग पर बैठे हुए, वो भगवान है। अब आप पूछेंगे भगवान और ईश्वर में क्या अंतर होता है? तो ऐश्वरस्य समग्रस्य धर्मस्य यशस्श्रिय ज्ञान वैराग्यश्चैव शरणाम भग इति रणा। जिसके पास धन होता है वो धनवान होता है, जिसके पास बल होता है वो बलवान होता है, जिसके पास विद्या होती है वो विद्वान होता है। इसी प्रकार जिसके पास ये भग एक साथ विद्यमान होते हैं वो भगवान होता है। योगेश्वर श्री कृष्ण के पास ये भग थे, इसलिए वो भगवान थे। भग क्या? ऐश्वर्य था, समग्रस्य धर्मस्य धर्म था, ज्ञान था, श्री था, यश था, और इसके बाद भी वैराग्य था। आज संसार में देखो, किसी के पास धर्म है तो ऐश्वर्य नहीं है, ऐश्वर्य है तो श्री नहीं है, सत्य है तो उसके पास वैराग्य नहीं है। लेकिन ये वो लोग हुए हैं जिनके पास सब कुछ होने के बाद वैराग्य था, इसीलिए इनको भगवान कहा गया। तो ये बिल्कुल ना समझें कि परमात्मा इतने सारे हैं, परमात्मा एक ही है, आपके देखने में दोष पैदा हो रहा है।